ट्वीट्स कर कर के बताते थे Imran Khan ख़त्म शुद, Imran Khan ख़त्म शुद। आज भी उनकी सहाफ़त, उनका पूरे का पूरा सियासी नैरेटिव सिर्फ Imran Khan के गिर्द घूमता है। आज उन्हें लिखना चाहिए था कि cipher case ख़त्म शुद, और आज तो Imran Khan पहले सादिक थे, फिर अमीन थे, आज मासूम भी करार पाए हैं। तो सादिक भी तुम, अमीन भी तुम, मासूम भी तुम हो। कहीं कोई सोच रहा होगा कि फिर मैं क्या हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को Abdul Qadir का सलाम। क्या बात है, आज काफ़ी खुश लग रहे हैं आप लोग। मैं कैमरे के इस पार बैठा भी देख पा रहा हूँ, फील कर रहा हूँ कि काफ़ी खुश लग रहे हैं आप लोग माशाल्लाह से। लेकिन क्यों, कुछ हमसे भी शेयर किया कीजिए, कभी कभी बताया करें। कमेंट सेक्शन आप लोगों के लिए ही है। और मैं आपको बताता हूँ कुछ और ख़बरें, बल्कि बहुत सारी चीज़ों का तो आपको पता है। आज सुबह से अब तक काफ़ी डेवलपमेंट हो चुकी है। मैं दिन में व्लॉग बना देता, लेकिन मैं ज़रा ऑफिशियल असाइनमेंट पे था, इसलिए थोड़ा लेट व्लॉग कर रहा हूँ। लेकिन इस व्लॉग में जो ख़बरें आपको पता हैं उनके ऊपर थोड़ा सा तज्ज़िया करते हैं। आज चेयरमैन PTI Imran Khan और ख़ास तौर पे PTI के लिए बड़ा अहम दिन था। बैक टू बैक अहम डेवलपमेंट्स थी। एक तो cipher case के हवाले से, फिर बल्ले के निशान के हवाले से, और फिर लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से PTI का जो आखिरी आखिरी वार था, बिल्कुल लास्ट मिनट में किया गया फ़ैसला, वो उनके हक़ में चला गया। जो वो गुज़िश्ता रोज़ Supreme Court में गए, ये लास्ट मोमेंट पे डिसाइड हुआ और आज समाअत होगी। और अब से थोड़ी देर पहले नोटिफिकेशंस निकलना शुरू हो गए और हिदायत जानी शुरू हो गई। इन सबको समराइज़ करते हैं, लेकिन Supreme Court के आज के फ़ैसले से कौन कौन लोग खुश हैं Imran Khan को ज़मानत मिलने पर? आज तो ज़रा सब्सक्राइब बटन के ऊपर बारिश हो जानी चाहिए, पता चलना चाहिए। आज मीटर जो है रेटिंग वाला ज़रा थोड़ा सा ऊपर कर दीजिए, पता चले कि लोगों के क्या जज्बात हैं। तो जनाब Imran Khan साहब की ज़मानत जो है वो मंजूर हुई और इसकी जो टाइमिंग है इस सारे मामले की वो बहुत ही अहम है। इलेक्शन से बिल्कुल करीब उस वक्त में जब पकड़ धकड़ है, नॉमिनेशन पेपर्स नहीं जमा कराने दिए जा रहे, क्या क्या कुछ हो रहा है, एंड उन लम्हात में जब Supreme Court में ये सारा कुछ चल रहा था तो मैं ग्राउंड पर मौजूद था, ये सारी चीज़ें देख रहा था कि क्या हो रहा है, और मैंने सोचा कि आके आपको रिपोर्ट भी करूँगा और उस दौरान सारी नज़रें भी थीं। बहरहाल Imran Khan साहब की cipher case में ज़मानत मंजूर हो गई और ये पूरा केस जो है साइफ़र का, वो साइफ़र से सिफ़र पे आ गया। वो जो भाग भाग के सारा कुछ हो रहा था, अडियाला जेल की तरफ दौड़े लग रही थी कि ट्रायल चार हफ्तों में मुकम्मल करना है, अब इस ट्रायल में ही कोई जान नहीं रही, इस केस में कोई जान नहीं रही। और जो एक अब क्वेश्चन उठ रहा है जो सब लोग बार बार पूछ रहे हैं कमेंट सेक्शन में भी और इनबॉक्स में भी कि ज़मानत हो गई, Imran Khan साहब रिहा कब होंगे? तो इसका आंसर करने से पहले एक सवाल मेरा आपसे, अगर आपको पता है तो कमेंट सेक्शन में बताना है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब का Imran Khan से मुतालिक ये कितनवा फ़ैसला है जो दूसरी कोर्ट्स में जाके मुस्तरद हो गया या रिजेक्ट हो गया या अनडू कर दिया गया, ओवरटर्न कर दिया गया, व्हाट जो भी आप कह सकते हैं। लेकिन मुसलसल ये कोई पहला नहीं है, दूसरा नहीं है, तीसरा नहीं है, शायद ये आखिरी भी नहीं है, और भी हो सकते हैं। लेकिन बानी चेयरमैन Imran Khan को इस बात का अंदाज़ा था कि उन्हें एक लंबी कानूनी जंग लड़नी है। अभी फौरी तौर पे शायद उनके लिए बहुत ज़्यादा आसानियाँ नहीं है, लेकिन आज का जो डिसीजन है ये एक पावर कॉरिडोर है उनके बाकी केसेस में रिलीफ के लिए, या एक दरवाज़ा यूँ समझ लीजिए सुप्रीम कोर्ट ने खोल दिया है। ये पहली आ, आ, कामयाबी समझ लीजिए या ये पहला रिलीफ है। और मैं क्यों कह रहा हूँ कि Imran Khan साहब को भी आइडिया है कि उन्हें अभी लंबा इस खेल में आगे जाना है। जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आमिर फ़ारूक साहब ने उनकी गिरफ़्तारी को कानूनी करार दिया था और फिर बाद में ड्रामाई सूरत हाल में उनकी गिरफ़्तारी जो है वो रिहाई में बदल रही थी, एंड उन्हीं लम्हात में Imran Khan साहब बैरिस्टर सलमान सफदर के साथ, वो आपने एक देखा होगा वो यूँ ये वाला स्टाइल, और वो कह रहे थे कि अभी हमें लंबी कानूनी जंग लड़नी है। उन्हें भी अंदाज़ा था कि आगे कितने केसेस हैं और क्या क्या होने जा रहा है उनके साथ, तो इसलिए वो मेंटली प्रिपेयर थे हैं और अभी आप लोगों को भी यही मैसेजेस भेज रहे हैं कि आप लोग भी तैयार रहिए। अच्छा, इस केस को थोड़ा सा डिस्कस करके फिर आगे चलते हैं। आपको बल्ले के हवाले से भी कुछ अपडेट देनी है। एज if now जब मैं ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो अभी तक उसका फैसला नहीं आया। मैंने uh, जो इस वक्त Election Commission ऑफ पाकिस्तान में बैठे हुए तमाम रिपोर्टर्स हैं उनमें से जो सीनियर रिपोर्टर्स हैं उनसे राब्ता किया और पूछा कि बल्ले का फ़ैसला कब आ रहा है, तो उन्होंने बोला कि आज रात बारह बजे से पहले पहले, क्योंकि पेशावर हाई कोर्ट ने आज ही फैसला करने का हुक्म दे रखा है और सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो लेवल प्लेइंग फील्ड वाला सारा प्रेशर एकदम से Election Commission के ऊपर आ गया, इन हालात में उसी रोज़ अगर वो बल्ले का निशान भी वापस लेते हैं तो क्या ये लेवल प्लेइंग फील्ड रह जाएगी? ये सोचो विचार इस टाइम कहीं ना कहीं होगा Election Commission में। मुझे नहीं पता जब आप ये व्लॉग देख रहे होंगे तो उस टाइम क्या डिसीजन आएगा, लेकिन जो इस वक्त के हालात हैं उनको देखते हुए जो मैं प्रेडिक्ट कर रहा हूँ वो आखिर में आपको बताता हूँ कि क्या मुझे क्या लगता है। बहरहाल coming back to the point के कौन से अहम पॉइंट्स थे जिनके ऊपर पूरा cipher case उड़ा दिया। बहुत सारे लोग ट्वीट्स कर करके बताते थे Imran Khan ख़त्म शुद, Imran Khan ख़त्म शुद। आज भी उनकी सहाफ़त, उनका पूरे का पूरा सियासी नैरेटिव सिर्फ Imran Khan के गिर्द घूमता है। आज उन्हें लिखना चाहिए था कि cipher case ख़त्म शुद, और आज तो Imran Khan पहले सादिक थे, फिर अमीन थे, आज मासूम भी करार पाए हैं। तो सादिक भी तुम, अमीन भी तुम, मासूम भी तुम हो। कहीं कोई सोच रहा होगा कि फिर मैं क्या हूँ, तो फिर मैं क्या हूँ, वो क्या है, उसका जवाब भी आप लोगों को नहीं देना है। एनीवेज, जो मामला है Imran Khan साहब की रिहाई का, उसके ऊपर आने से पहले जल्दी से सुप्रीम कोर्ट के तीन चार अहम पॉइंट्स डिस्कस कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। मतीउल्लाह जान ने भी बल्कि एक ट्वीट किया, वो बड़ी इंपॉर्टेंट ट्वीट उनकी मेरी नज़रों से गुजरी, हालांकि वो Imran Khan के बड़े नाकिद हैं, लेकिन उन्होंने जो ट्वीट किया उसमें वो कहते हैं कि मामला सिर्फ ज़मानत का था, लेकिन जजेस ने Imran Khan के ख़िलाफ़ पूरा cipher case अपने रिमार्क्स और सवालात से उड़ा कर रख दिया, हर सबूत को एक एक करके मुस्तरद कर दिया, जिसके बाद अडियाला जेल में होने वाला जो ट्रायल है वो बेमानी हो गया, यानी उसकी कोई वक़्त नहीं रह गई। जजेस के रिमार्क्स क्या है, जो मेन हाईलाइट्स थी आज के दिन की, वो जल्दी से एक एक करके बता देता हूँ। जजेस ने कहा कि अगर साइफर गुम हो गया था, जिसके ऊपर पूरा आपने ये केस खड़ा कर दिया, अगर साइफर गुम हो गया तो शहबाज शरीफ ने कौमी सलामती के इजलास किस चीज़ पर किए? उस वक्त क्यों नहीं बताया कि जनाब साइफर ही नहीं है? उन्होंने तो इजलास भी कर लिए, एलामिये भी आ गए, लेकिन ये नहीं कहा कि साइफर गुम हो गया। तो शहबाज शरीफ के ऊपर भी एक तरह से वो क्वेश्चन मार्क रहा कि अगर गुम हुआ तो फिर उनका क्या किरदार था। प्लस ये पूछा गया कि आज़म खान जो इस सारे मामले में वादा माफ़ गवाह बन रहे हैं, वो एक महीना कहाँ थे, वो अचानक से नमूदार हुए, कहाँ से आए, और वो सारा उसके ऊपर भी क्वेश्चन मार्क है। फिर उन्होंने ये क्वेश्चन किया कि इल्ज़ाम यह है कि गैर मुल्की जो ममालिक हैं उनसे ताल्लुकात ख़राब हुए, तो कौन से मुल्क के साथ हमारे ताल्लुकात ख़राब हुए, किस गैर मुल्की ताकत को इसका नुकसान हुआ या फ़ायदा हुआ, ये तो बताइए ज़रा, कुछ भी नहीं बता पाए। फिर ये पूछा गया कि एफ आई आर में इस चीज़ का तो जिक्र ही नहीं है कि हमारे कोई अमेरिका से ताल्लुकात ख़राब हो गए या किसी मुल्क से ताल्लुकात ख़राब हो गए। फिर असद मजीद का जो बयान है उसको भी क्वेश्चन किया गया कि उसमें भी ये चीज़ नहीं लिखी गई। प्लस ये भी कहा गया कि अगर Imran Khan जेल से बाहर आते हैं इन हालात में जब आगे इलेक्शंस होने जा रहे हैं तो किसी को क्या नुकसान होगा। तो ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क और एक ऐसा यूँ समझ लीजिए रिमार्क्स हैं या ऑब्जर्वेशन है कि सुप्रीम कोर्ट भी ये समझ रही है कि इन हालात में जब मुल्क में इलेक्शन होने जा रहे हैं तो Imran Khan को जेल से बाहर होना चाहिए। प्लस उन्होंने ये भी कहा कि जो दफ़ात लगा दी गई Imran Khan के ऊपर, यानी सज़ाए मौत की या उम्र कैद की, बादी नज़र में वो बनती ही नहीं है। तो अगर ये दफ़ात नहीं बनती, एफ आई आर नहीं बनती, ये केस नहीं बनता, that means कि साइफर ट्रायल पूरा फारिग हो गया। ऊपर से अभी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उसका जो इन कैमरा ट्रायल है वो भी चैलेंज है, उसके ऊपर भी बड़ी ऑब्जर्वेशन आ रही हैं। और जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब आने वाले दिनों में मेरा ख्याल है कि इस ट्रायल को कानूनी नहीं रहने देंगे, मुझे ऐसा लगता है कि वो भी बहुत सख्त ऑब्जर्वेशन देने वाले हैं। तो let's see क्या होता है। आमिर फारूक साहब के जो फैसले हैं वो उनकी अपनी कोर्ट के बाकी जजेस ने भी शायद उनसे इत्तफाक नहीं किया, शायद क्या यकीनन इत्तफाक नहीं किया, और अब तो सुप्रीम कोर्ट ने भी इत्तफाक नहीं किया। जो पहले जस्टिस बंदियाल साहब चीफ जस्टिस थे उन्होंने भी इत्तफाक नहीं किया, और अब जो जजेस हैं वो भी इत्तफाक नहीं कर रहे। तो ये यकतरफा फ़ैसले जो एक तरह से आ रहे हैं, फिर इसके ऊपर बहुत सारे लोग क्वेश्चन करते हैं। अब आ जाइए मेन क्वेश्चन के, Imran Khan साहब की रिहाई कब होगी, सब लोग यही पूछ रहे हैं। देखें, Imran Khan साहब को रिहाई दिलवाने के लिए अभी और बहुत सारे केसेस में उनकी ज़मानत चाहिए। दो केसेस में तो कम अज़ कम इमीडिएट ज़मानत चाहिए अगर उन्हें रिहाई चाहिए। ये दोनों केसेस नैब की जानिब से बनाए गए हैं, अल कादिर ट्रस्ट केस और दूसरा तोशाखाना तहाइफ का केस। उसमें नैब ने उनकी गिरफ्तारी डाल रखी है। तो अभी सुप्रीम कोर्ट के सामने जो केस था वो साइफर के हवाले से था, उसमें उनकी ज़मानत हो गई, लेकिन अभी दो केसेस और पेंडिंग बाकी हैं। तो Imran Khan को अभी उन केसेस से भी ज़मानत हासिल करना है। उनके ज़मानत के केसेस लगे हैं, प्रोसीडिंग्स अभी जारी हैं, लेकिन फौरी तौर पे अगर ये कहा जाए कि वो रिहा आज या कल हो रहे हैं तो ऐसी कोई सिचुएशन नहीं है। अभी अपने आप को भी मेंटली प्रिपेयर करें कि इसमें अभी उनकी लीगल टीम को काफ़ी ज़्यादा काम और करना है। लेकिन बाय the end ये सारे केसेस इसी तरह एक एक करके ख़त्म होने ही हैं, क्योंकि इनमें कोई जान नहीं है। लेकिन वक्त ज़रूर लगेगा, क्योंकि पहले केसेस सुने जाएंगे, एक फरीक को सुनना है, दूसरे को सुनना है, फैसला महफूज होना है, फिर फैसला सुनाना है, फिर फैसला चैलेंज होना है, फिर उसकी तारीख Supreme Court में लगनी है। तो इस तरह करके एक ड्यू प्रोसेस जो है उसको फॉलो करना पड़ेगा। अब आ जाएं PTI के लिए या Imran Khan के लिए आज के दिन की दूसरी बड़ी अचीवमेंट, लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से Imran Khan की हिदायत पर PTI ने Supreme Court से रजू किया बिल्कुल लास्ट मोमेंट्स पे। और आज वैसे तो cipher case की समाअत हो रही थी, लेकिन इसी के दौरान लेवल प्लेइंग फील्ड वाला मामला भी उठा लिया गया और PTI ने दरख्वास्त की कि जनाब हमारे नॉमिनेशन पेपर्स छीने जा रहे हैं, लोगों को इलेक्शन लड़ने नहीं दिया जा रहा, ये कैसा इलेक्शन है? तो आप बराए मेहरबानी इसके ऊपर हमारी जो दरख्वास्त आई हुई है, जो गुज़िश्ता रोज़ हमने दिया, उसको इंटरटेन करें, उसके ऊपर नंबर लगाएं, समाअत करें। तो खुशकिस्मती से आज उसके ऊपर फ़ौरन जजेस ने बेंच तश्कील दे दिया, जो बात सराहने के काबिल है उसे सराहा जाना चाहिए। और कायम मुकाम चीफ जस्टिस ने आज फ़ौरन तीन रुकनी बेंच बना के इसकी समाअत की और इस समाअत के दौरान जो रिमार्क सामने आए वो Election Commission Of Pakistan की जो अब क्रेडिबिलिटी का मैं लफ्ज़ यूज़ करने लगा था, लेकिन बची क्या है क्रेडिबिलिटी, लेकिन Election Commission की साख पर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क था कि ये आपका कंडक्ट है। आज जजेस भी बोल रहे हैं कि बाद नज़र में ये बात दुरुस्त है कि एक सियासी जमात के साथ बिल्कुल अलग बर्ताव किया जा रहा है और उन्हें आप लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दे रहे, ये इल्ज़ाम दुरुस्त है, क्योंकि जिस टाइम ये समाअत जारी थी लेवल प्लेइंग फील्ड वाली, एन उन्हीं लम्हात में नॉमिनेशन पेपर छीने जा रहे थे, लोगों की गिरफ्तारियां हो रही थी। उस्मान डार की वालदा ने नॉमिनेशन पेपर जमा कराने थे, पुलिस ही पुलिस उनके घर के चारों तरफ में मौजूद। तो ये कैसा लेवल प्लेइंग फील्ड है? प्लस जो सबसे अहम रिमार्क्स थे, जो मेन हाईलाइट्स थी आज के दिन की, वो ये थी कि एक तरफ इलेक्शन हो रहा है, आपकी पूरी responsibility election free and fair कराने पे होनी चाहिए और आपका कंडक्ट ये है कि आप अडयाला जेल में जाके तौहीन Election Commission की समातें कर रहे हैं। यही पॉइंट मैं पहले भी रेज कर चुका था कि जिसका काम फौरी तौर पे इलेक्शन कराना है, सारी तवज्जो इधर होनी चाहिए, वो अपने बंदे भेज के जनाब तौहीन Election Commission की अडयाला जेल में ट्रायल कर रहे हैं Imran Khan का। ऐसे इलेक्शन होने साफ शफाफ। तो इसके ऊपर आज Supreme Court Of Pakistan ने भी बड़ी स्ट्रॉन्ग ऑब्जर्वेशन दी है, तहरीरी ऑर्डर भी उनका जारी हो गया। फिर उन्होंने हुक्म दिया कि फ़ौरन जाएं PTI के लोग Election Commission के पास जाएं, Election Commission के अमले को भी बुलाकर हिदायत दी कि इनकी इनके जो शिकायत हैं उनको सुने, उनको फौरी तौर पे इनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर करें। फिर PTI और Election Commission का वफ्द बैठा एन उन लम्हात में जब PTI के पास बल्ले का निशान रहेगा नहीं रहेगा, इसका फ़ैसला करना था Election Commission ने। Supreme Court ने इनको बिठा दिया कि इनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर करें। तो उन्होंने जनाब फौरी तौर पे हंगामी लेटर्स मरासले निकालने शुरू कर दिए चीफ सेक्रेटरीज़ को और जो आई जीज़ हैं और जो मुतलका लोग हैं उनको उन्होंने मुरासले निकाल के बताया कि जनाब as per Supreme Court direction, ये काम उन्हें ख़ुद से करना चाहिए था, ये कोई सुप्रीम कोर्ट का डंडा या हथौड़ा नहीं होना चाहिए था, ख़ुद से करना चाहिए था, क्योंकि ये सारी चीज़ें आ रही हैं। और फिर उन्होंने लिख दिया कि जनाब जो मीडिया पे रिपोर्ट हो रहा है उसके मुताबिक हमारे पास इत्तलात आ रही हैं। आपके पास तो कब से इत्तलात आ रही हैं, आपने कोई नोटिस ही नहीं लिया। ये तो भला हो सुप्रीम कोर्ट का कि उन्होंने कोई ना कोई हुक्म दिया। खैर, अब ये नोटिस जारी हो चुके हैं, मुझे नहीं पता कि ये खाली खाना पूरी है या वाकई अब नॉमिनेशंस पेपर जमा कराने की मोहलत दी जाएगी, क्योंकि दो दिन का वक्त बढ़ गया है। इसी सारी सूरत हाल के दौरान PTI ने एक धांधली अलर्ट का आप, आपके लिए मैसेज सर्विस जो है वो शुरू की है। एक व्हाट्सएप ग्रुप बना दिया उन्होंने या व्हाट्सएप नंबर आप लोगों के लिए दे दिया, मैं भी स्क्रीन के ऊपर आपको दिखा रहा हूँ। उन्होंने कहा कि अगर कहीं पे भी आपके साथ ये बदनज़मी हो रही है, नॉमिनेशन पेपर जमा नहीं कराए दिए कराने दिए जा रहे, तो हमें कम अज़ कम वीडियो सबूत भेजें जो कल को अगर Election Commission मांगे या कहीं कोर्ट में प्रोड्यूस करने पड़ जाएँ तो हमारे पास ये एविडेंस होने चाहिए। तो वो भी अगर आपके पास या आपके इर्द गिर्द कहीं पर भी है तो इस नंबर के ऊपर आप भेज सकते हैं। अब मेन क्वेश्चन बल्ले के निशान के हवाले से, थोड़ी देर में फ़ैसला तो हो ही जाना है, मुझे नहीं पता क्या डिसीजन होगा, लेकिन जब मैंने अभी जो Election Commission के दफ्तर में हमारे सारे सहाफ़ी दोस्त बैठे हैं, उनसे पूछा कि भाई कब फ़ैसला आ रहा है, तो उन्होंने कहा कि रात बारह बजे से पहले पहले का बताया गया कि आ जाएगा। तो ऐसा लग रहा है कि Election Commission कहीं सोचो विचार में है, वरना अभी तक डिसीजन आ जाता, बल्ला नहीं देना तब भी आ जाता, बल्ला बरकरार रखना तब भी आ जाता। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के इतने सख्त ऑब्जर्वेशन के बाद PTI को बल्ले से फारिग कर देना ये बहुत मुश्किल हो जाएगा, मुझे ऐसा लगता है। लेकिन फ़ैसला अगर रिज़र्व कर लिया है या लिख बैठे हैं कि बल्ला नहीं देना तो फिर बेशक फ़ैसला सुना दे, लेकिन ये सस्टेन नहीं कर पाएगा। ये फिर से मामला चैलेंज हो जाएगा उधर पेशावर हाई कोर्ट में, और उसके बाद अगर पहली तो बात है वहीं से रिलीफ मिल जाना, ना मिला तो फिर सुप्रीम कोर्ट। तो Election Commission के लिए बहुत बहुत मुश्किल होगा कि वो PTI को बल्ले के निशान से फारिग करने में कामयाब हो जाए। इब्तदाई तौर पर ऑर्डर तो कर सकती है, मुझे तो वो भी मुश्किल लग रहा है, लेकिन इन केस कर दिया तो ये सस्टेन नहीं करेगा। अभी तक के लिए इतना ही, अपना बहुत सा ख्याल रखिए। काफ़ी लंबा हो गया व्लॉग, फिर बल्ले के हवाले से अलग से व्लॉग कर दूंगा। अभी तक के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़।